Hi Friends, Arsela Fooking में आप सब का स्वागत है आज हम बनाएंगे ये व्यम्मी टेस्टी जामन खोया पुरी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मसेदार जो मुंही रखें तो उखुल जाएगा बहुत ही टेस्टी जाले बनाते हैं सबसे पहले हमें जामुन खोया पुल बनाने के लिए इतने से चीज़ें चाहिए ये गुलाब जामुन की पैकेट ये कर्णेंस मिल खोया एक का थोड़े से कटेवे बादाम और शकर और ये गुजिया बनाने के लिए जो यूस करते हैं वो गुजिया मेकर चलिए सबसे पहल पाणी बीडाल देंगे और एक तेंचरी लाहे ची डाल के थोड़ा सा फूट कलर डाल के उसको अब हम शीर को पकने रख देंगे जैसा जामुन के लिए शीरा बनाते है ना उसी त्याया का शीरा बना लेंगे शेकर पिगल चुकी है, शीरा एक तरफ पकता रहेगा, अब हम खोया परी को स्टफ करनेगे, खोये को तयार करते हैं, एक खटोरी खोया, इसको अच्छी तरह से शेकर लेंगे, थोड़े से कटेवे बादा, आदा डबा कंडेंस मिल्क, अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, चलिए अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है, अब हम जमन के आटे को गुन लेंगे, एक पैकेच जमन का आटा, उसमें थोड़ा सा दूट डालके, जामुन के आठे को गुन लेंगे, जामुन का आठा थोड़ा सा हम घट गुन लेंगे, जैसा कि रोटी के लिए गुनता है उसी तरह का आठा गुन लेंगे, देखिए, अब उसके रोई बना लेंगे, देखिए, लोई बन चुकी है, आप तेल करम को रख देंगे, शिरप पप चुका है, आप हम कितने लोई बेंगे, पूरे बेल लेंगे, क्यूंकि खवार डालने के बाद आठा भीगने लगता है, इसलिए हम पूरे लोई के पूरी बेल लेंगे, चलिए हम बेल लिया है, अब हम गुजिया मेकर में पूरी रख देंगे, उसके अंदर खोया का मिक्सर डाल देंगे, अब उसको अच्छी तरह से प्रेस कर देंगे, थोड़ा सा दबा के प्रेस कीजिएगा, नहीं तो सेट से खोया निकलने लगता है, अब हम बना बना के तेल में डाल देंगे, बना के बिलकुल भी नहीं रखेंगे, बना कर तभी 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 तेल में डाल देंगे, बनाते रहेंगे तेल में डालते रहेंगे, तेल में डालते रहेंगे, तेल में डालते रहेंगे, तेल में डालते रहेंगे, तेल में डालत लो फ्लेम में हम उसको तलेंगे, धीमे धीमे से, अब हम खड़ाई में उसको तलेंगे, से लिए तल चुके हैं, अब हम उसको निकाल लेंगे, यह बहुत ही टेस्टी बहुत ही बढ़िया बनते हैं, अब हम पूरे जामन खोया पुरी को तल लिया हैं, अब हम उसकी ऊपर शीरे को डाल देंगे, देखे कितने टेस्टी, कितने देखने में भी अच्छे, खाने में भी तो बहुत ही मसीदार, अंदर से ट्रीमी खोया, कर्णेंस मिल्क, बहुत ही टेस्टी बहुत ही बढ़िया बनते हैं, देखे तयार हैं, जामन खोया पुरी तयार है, अब भी जरूर ट्री कीजिएगा, अगर आपको पसंद आये तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट्स भी जरूर कीजिएगा और भी इस तरह के जामन खोयापुरी एक बार जरूर बनाएगा थैंक यू